हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू पॉजिटिव अप्रोच दिस इस नितियस भारद्वाज जैसा कि आपको पता है टीजिटी के लिए हम प्लस्टू फिजिक्स को कर रहे हैं आज का जो हमारा चैप्टर है यूनिट नंबर फॉर का फर्स्ट चैप्टर है चैप्टर नेम इ चैप्टर है तो वीडियो को सुरू करने से पहले एक इपोर्टन जानकारी में आपको दे देता हूं जैसा कि आपको पता है प्लस्टू मैथेमेटिक्स का स्लेबर सम प्लस्टू पूरा स्लेबर सम टीजिटी के लिए कवर कर चुके हैं 120 प्लस वीडियो जो है यूट्यू के बार में पता नहीं है तो हमारे वर्ट्सैप आईडी पे मैसेज कर दीजिएगा फुल डीटेल आपको उसकी मिल जाएगी तो जो हमारा चैप्टर है इलेक्ट्रो मैगनेटिक इंडक्शन इस चैप्टर के सबसे पहले आपको इपोर्टेट की पॉइंट्स बताऊंगा इस चैप्टर में ज्यादा की पॉइंट्स नहीं बनते लेकिन हाँ इसमें जो है नुमेरिकल काफी ज्यादा बनते हैं तो ध्यान से जो है चैप्टर पढ़ना है जो भी फॉर्मूले लिखाऊंगा जो भी इपोर्टेट्स की पॉइंट लिखाऊंगा सारे के सारे आपको और नोड़ाउन करने हैं तो देखिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसमें मेगनेटीक फिलक्स के बारे में प्रीविस चेप्टर में भी पढ़ा है वट इस मेगनेटीक फिलक्स होता है कि टोटल नमबर आफ मेगनेटीक फिल्ड में passing through a surface और उस object को रखा गया है किसी magnetic field में क्या हुआ magnetic flux total number of magnetic field line passing through a surface placed in magnetic field denote किया जाता है 5 से किसको magnetic flux को किसे denote किया जाता है 5 से magnetic flux किसके बराबर होता है dot product of BA जहां पर B क्या है magnetic field एक क्या है area तो कितना हुआ यह dot product आपको पता है क्या होता है BA cos theta यह हुआ हमारे पास magnetic flux ठीक है अब देखिए जब यह जो theta है हमारे पास zero degree होगा तो phi कितना आएगा हमारे पास बी डॉट ए ठीक है dot product हटा दिया cos 01 होता है तो बी यह कितनी वैल्यू आई maximum value जहां से बी हमारे पास निकला 5 divided by ए और यह relation क्या कहलाता है magnetic flux density प्रिवियर शैप्टर में भी अल्रेडी पढ़ा है क्या है magnetic flux density इसके उपर numerical पूछा जा सकता है formula याद रहना चाहिए दूसरा formula क्या है magnetic flux का क्या आया b.8 that is ba cos theta इसके बाद देखिए जो तीसरा important key point बनता है कि जो क्वाइल है हमारे पास ठीक है इफ एन नंबर ओफ क्वाइल है और जिस्टेस माल नबर ओफ रोटेसन और कोई ko madre योस में एन नंबर ओफ रोटेसन दी गय का है उस केस में फाइव क्या होगा उसकेश में फाइव होगा एन बी ए जितने नंबर ओफ रोटेसन होंगे उस्से जो है इसे multiply कर देना है इसके बाद देखिए magnetic flux density यानि magnetic field तीन नाम मैंने आपको प्रीवियस यूनिट में इसके बताए थे ठीक है पहला नाम हो गया magnetic flux density दूसरा है magnetic field तीसरा नाम आपको जो है कमेंट करके बताना है कि और इसे क्या कहा जाता है अब देखिए इसकी इसकी यूनिट कितनी थी इसकी यूनिट हम अल्रीटी पढ़ चुके इसकी यूनिट थी एम ए इनवर्स टी माइनस टू माफ कीज़िए इस देमेंसनल फॉर्मूला ओप मैगनेटिक फिल्ड यूनिट थी इसकी वैबर पर मिटर सके अगर आपको याद होगा यूनिट होती ह कि लाट ए सक और इसका इमेंसनल फॉर्मूला रहते हैं म ए इनवर्स टी माइनस टू अब बात आती है मैगनेटिक फिल्ड् Kiss की कि मैगनेटिक फिल्यक्स देखिए क्या होता partly दो एसकी यूनिट और इसका डेमेंसनल फोर्मूला क्या बना क्योंकि एक्जाम में ऐसा में आ का बनेगी Unit unit जो होती है All magnetic flux की सीमपलार याद रखना है आपको ठीक है और इसका जो ड्यमस्leam फार्मूला होता है देखी कैसे निकालना fraud कितना होता है दी डौट हे ठीक है magnetic field के आपको dimensional formula पता है कितना है m a inverse t-2 और a area का कितना रहता है l square तो कितना हो गया यह m l square a inverse t-2 ऐसे जो है dimensional formula निकाल सकते हैं अगर आपको dimensional formula याद नहीं रहता है बस आपको simple इसका formula याद रहना चाहिए formula से जो है इसकी dimensional formula जो है अपने आप निकल जाता है यह तब निकलेगा जब आप इसकी प्रेक्टिस करेंगे i hope no doubt आपने कर लिये होंगे यह की point next देखिए जब किसी body को जो है माल लिजी कोई body present है uniform magnetic field और non uniform electric field में तो उन बोथ case में क्या कह रहा हूं माल लिजी कोई body है उसे place किया गया है या तो uniform magnetic field में या non uniform magnetic field में यह matter नहीं करता बस उसे place किया गया है magnetic field में तो उस case में जो है outward flux ध्यान दीजिएगा उस case में outward flux जो है वो होगा positive और inward flux inward flux होगा हमारे पास negative कब जब जो है object को place किया गया है uniform magnetic field या non uniform magnetic field उस case में outward flux positive रहेगा और inward flux जो है हमारे पास negative रहेगा अब next question देखिए next important key points बनता है एक माल लिजे कोई हमारे पास coil है ठीक है देखिए मैं आपको समझाने के लिए यहां पर बता रहा हूं माल लिजे यह हमारे पास कोई coil है जिसमें n number of rotation है और माल लिजे यह कोई magnet है इस नॉर्थ पॉल इस सौथ पॉल धान दीजेगा इस concept को मैं एक बार समझाओंगा आगे जितने बार भी बोलूँगा तो मेरे बोलने से आपके दिमाग में यह concept पूरी यूनिट जब तक इस यूनिट को पढ़ाऊंगा यह concept आपके माइंड में रहना चाहिए क्योंकि इस सेप्टर में हम induction, EMF, current जो है induced होता है वो सारी चीजें पढ़ेंगे यह तभी आप पढ़ सकते हो जब भी मैं आपको बताऊंगा वह आपको याद तभी रहेगा जब आपके दिमाग में रहेगा कि EMF क्या होता है induction क्या होता है induced current कैसे होता है तो इससे ध््यान से समझे मा लीजी यह कोई हमारे पास क्वाई है जब हम यह हमारे पास क्या है इस जो है current को सो करते हैं लेकिन गलवनोमेटर जो है small current को बहुत छोटे current को जो है detect कर लेता है तो अब देखिए जब यह जो हमारे पास magnet है इसको हम coil की तर्फ लेकर आएंगे तो इस coil में जो है induced हो जाएगा current बहुत छोटा current जो है induced हो जाएगा और जब इसी दूर लेकर जाएंगे तब अभी जो है इसमें एक current बहुत छोटा current जो है induced होगा यानि जब इस magnet को इसके पास लाएंगे और दूर लेकर जाएंगे बहुत केस में galvanometer deflection हो करेगा इसका क्या मतलब होता है ड्यू टो relative motion of this magnet या क्वाइल को क्वाइल को दूर करिए इसके पास लेकर आगे तो ध्यान रखिए ड्यू टो relative motion of magnet और क्वाइल वहां पर जो है एक current induced होता है ठीक है इस क्वाइल के अंदर और यह कब होता है relative motion पर अगर मालनी जी इन में से कोई जैसे यह object इसको एक जगा पर रखा तब जो है induced current induced नहीं होगा current जो है induced नहीं होगा current induced किस केस में होगा जब इन दोनों में से किसी एक क्या होगी relative motion यानि इसको पास लेकर आएंगे गलवानोमेटर deflection वो करेगा दूर लेकर जाएंगे गलवानोमेटर deflection वो करेगा लेकिन इनकी position fixed वहेगी तब गलवानोमेटर जो है deflection वो नहीं करेगा तो यह अपने दिमाग में भी ठाली जीए ड्यू टू रिलेटिव मोशन ओप एनी वन ओफ दीज ऑफ जैक्त ठीक है वहाँ पर current क्या है induced होता है तो यह concept throughout the unit आपके दिमाग में जो है रहना चाहिए चलिए देखिए next emf induced कब होता है ज्यांदी जी emf induced होता है जब magnetic flux जो magnetic flux है link रहता है क्वाइल के साथ वो change होता रहता है with respect to time क्या देखिए emf induced होगा emf मतलब electromotive force ठीक है यह introduced कब होगा when बहुत important है when magnetic flux देखिए when magnetic flux जो linked है लिंक्ड विद क्वाइल देखिए क्या कह रहा हूं when magnetic flux लिंक्ड विद क्वाइल changes with time जी हां changes with time क्या कह रहा है emf induced कब होता है emf induced होता है when जब हमारा जो हमने magnetic flux पड़ा यह change होता रहता है with respect to time constant नहीं होना चाहिए change होता रहता है with respect to time तब emf जो है induced होता है emf और current में फरक आपको बता देता हूं ताकि आपको confusion ना हो current को induced करने के लिए circuit का complete होना अवसाइक है ठीक है current हम तभी कह सकते है किसी circuit में current है मतलब अगर circuit हमारे पास complete है emf उसमें induced हो जाता है अगर circuit complete भी ना हो ठीक है अब देखिए emf induced कब हुआ जब जो magnetic flux था यह change हो रहा है with respect to time यह छोटे छोटे concept आपको पता होने चाहिए direct mcq भी बन जाता है और आगे जब हम formulas करेंगे जो कि numerical में use होंगे ठीक है अब देखिए no change in emf ठीक है यह जो emf induced होगा या current जो induced होगा वो drop down हो जाएगा 0 कब अगर यह जो magnetic flux है फाई यह change ही नहीं होगा with respect to time मतलब इसका उल्टा क्या कहा रहा हूं ध्यान से सुनिएगा देखिए आप से कोर्शन यहां पर कैसे तरह सा बन सकता है आपके लिए कोर्शन बन सकता है एक्जाम में कि मान लीजी जो magnetic flux है यह constant है यह change नहीं हो रहा तो बताइए EMF क्या होगा तो आपको पता होना चाहिए जब यह magnetic flux change नहीं होगा तो इसका current और इसका EMF जो induced हुआ होगा वो drop down हो जाएगा 0 की तरफ कब जब magnetic flux जो है constant रहेगा यह चेंज नहीं करेगा बिद रिस्पेक्ट टू टाइम तो इस पॉइंट को भी कॉपी में अपनी no-down कर लीजिएगा इसके बाद हम फेराडे के दो लाव पड़ेंगे फर्स्ट फेराडे का लाव और सेकंड फेराडे ला यह काफी यही चीज क्या कह रहा है कि जो मैगनेटिक फ्लक्स है यह फेराडे का फेर्स्ट लाव यहां पर लिख देता हूं फेर्स्ट लाव फेराडे यही चीज जो मैंने अभी बताई कि जो तो मैगनेटिक फ्लक्स लिंक्ड है क्वाईल के साथ अगर वो चेंज होता रहेगा ठीक है तो वहां पर इंडिूज्ड होगा एम्फ यह फेराडे का फेर्स्ट लाव कह रहा है सिंपल सा अगर मैगनेटिक फ्लक्स जो है अगर चेंज हो रहा है विद रिस्पेक्ट टू तो वहां पर क्वाइल में जो है इंड्यूजड होगा तो मैं इसको एरो लगा देता हूं कि यह फैराडे का फर्स्ट लाओ है जो अभी हमने पड़ा और इसका जो सेकंड लाओ है वो क्या कहता है सेकंड लाओ भी सेम चीज़ कहता है लेकिन कहने का तरीका थोड़ा सा अलग यह क्या है तक क्या है यह बोल रहा है कि जो वूंद होता हैmeye active का किते जो magnitude है जो इन्टूजड इएम2 यह एफ है यह क्या है उसले ओर तक माय पर्पोस्टम होता है कि स्केंटल इेएप घूप मगनेटिक फिलक्स देखीए फैराडे मिवाग क्या कहता है और यह second law जो है बहुत important second law of eraday कहता है कि जो EMF होता है E से denote कर रहा हूँ वो directly proportional होता है rate of change of magnetic flux that is d phi over dt with negative sign क्या है with negative sign और यह जो negative sign यह क्या बर्दर साता है induced EMF always opposes any change in magnetic flux ठीक है यह जो negative sign यह दर साता है कि जो EMF देखिए जो EMF induced हुआ है ठीक है जो EMF generate हुआ है वो हमेशा oppose करेगा magnetic flux को यह negative sign यहां पर दर सा रहा है और इस फर्मूले को एक और form में लिखा जा सकता है बहुत important है E directly proportional to 52-51 divided by T यह एक फर्मूला यह हमारे पास बन गया काफ important formula है इसके उपर numerical exam में पूछे जा सकते हैं और इस वाले chapter से electro magnetic induction इस वाली hearing से जुरूर numerical exam में आएगा क्योंकि बहुत important जो है यह chapter रहने वाला है for numerical purpose के लिए इसमें जो है key points उतने जादा नहीं बनते जितने numerical इसमें पूछे जाएंगे तो यह formula आपको आने चाहिए देखिए दो formula हो गए किसको निकालने के EMF ध्यान रखेगा numerical में तो आपको formula apply करना आना चाहिए हमने तो second law of herade बढ़ा ठीक है लेकिन numerical आएगा तो numerical में हम formula को कभ यूज करेंगे जो आपको EMF निकालने के लिए दिया गया होगा साथ में magnetic flux भी दिया गया होगा अभी हम इस वीडियो के बाद जब यह content में आपको करवा दूँगा तो numerical भी करवाओंगा वीडियो के end में तब आपको जयाड़ा clear हो जाएगा पहले आप यह formula लिख लीजिए ठीक है अब देखिए तीसरा formula इसमें बनता है e directly proportional to minus n d phi over dt वाइल है उसका जो magnetic flux अफलाना है और number of rotation है उसको वाइल के अंदर माली जो 200-300 तब यह formula आपको यूज़ करना है time भी given दिया गया होगा तो यह तीनो formula लिख लीजिए numerical purpose से बहुत important है और जो first law है वही second law जो है सेम चीज़ कह रहे हैं लेकिन कहने का धंग जो है थोड़ा अलग है अब देखिए तीसरा जो direction होती है किसकी induced EMF की यह किसके द्वारा बताई जाती है यह बताई जाते flaming अब राइट हैंड रूल के द्वारा अब फ्लेमिंग राइट हैंड रूल के द्वारा जो है direction बताई जाते EMF के माल लिजिए जैसे यह माली जीए फ्लेमिंग का राइट हैंड है अब देखिए जो इसमें थंब है यह थंब है कंड़क्टर की मोशन ठीक है इसमें जो मेरी फोर फिंगर है यह बता रही है डारेक्शन और मैगनेटिक फिल्ड तो जो मेरी सेंटर की फिंगर रहे गई यह है हमारे पास इंड्यूजड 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 हुआ होगा ठीक है अगर आपको पास एक्जाम में आए कि बताई इंड्यूजड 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 की डारेक्शन किसके द्वारा दरसाई जाती है फ्लेमिंग राइट हैंड रूल के द्वारा और इसमें आप से कई बार काफी कंडिशन लगा के भी आपसे पूचा जा सकता है अगर मैगनेटिक फिल्ड मालने जी इस तरफ है तो इंड्यूजड इमेफ किस तरफ होगा तो आपको पता होना चाहिए राइट हेंड रूल क्या है इस तरीके से अपने देखना है और जिस डिरेक्शन में क होगा अपना हाथ को डिरेक्शन में रखके आप जो है इंड्यूजड इमेफ के डिरेक्शन आसानी से निकाल सकते हैं तो यह कुछ है कि पॉर्मूला मैं आपको लिखवा देता हूं कि फॉर्मूला है इमेफ निकालने का है ठीक है उस फॉर्मूले को लिख लीजिए वह अपलाई होता है जैसे यह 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 मेर데 निकाला देखे ГYMF के और फॉर्मूला आप बता देता हूं यह क्यों अगर जो हमारे पास मारे पास जो है इसको करते हैं इंड्यूजियांज्ड इमाफ होगा तो इसमें मोशनल इंड्यूज यह मैं देखिए विलोश्टी का यूज हो रहा है लैंथ ओफ कंड़क्टर दी गए होगी बी मैगनेटिक फिल्ड दी गए होगी उस केस में अगर इंड्यूज डियम एफ निकालने को बोला जाएगा तो यह फर्मूला जो है अपने अपलाई करना है तो यह आज के important key points और formula थे I hope no down कर लिये होंगे अब मैं आपको इसके उपर अधारित जो है numerical करवाऊंगा ताकि कोई भी confusion कोई भी doubt आपको ना रहे क्योंकि यह chapter जो है numerical purpose से ज्यादा important है अगर आप channel पर नए हैं तो channel को जुरूर subscribe करिए और हाँ जिस student को जो aspirant tgt की त्यारी कर रहा है जिसको इस channel के आप सकता है तो यह duty आपकी बनती है दोस्तों कि उस तक जो है इस channel को पहुंचाया जाए और हां वो जानकारी फिर से आपको दे देता हूं mathematics के लिए जो एक paid batch शुरू किया गया है जिसमें full detail से जो है mathematics की त्यारी करवाई जाएगी आपकी वैसे तो channel के उपर और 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 एडी 120 प्लस वीडियो आपके लिए दी गई है लेकिन उससे थोड़ी सी एडवांस जो है ट्रेनिंग होगी mathematics के लिए तो mathematics का एक कोर्स एक अपरेल से सुरू होने जा रहा है अगर अभी तक आपने जोईन नहीं किया तो whatsapp पे हमें message करिए और उसकी full detail लिजिए और जानिए कि कैसे जो है आपको वो चैनल को जोईन करना है आप कीजिएगा कैसे जो आपको उस कोर्स को जो है जोईन करना है काफी फाहिदे मंद आपके लिए कोर्स रहने वाला है उसमें मैं आपको live जो है google meet या teachment आपके थूरू पढ़ाऊंगा लेकिन एक बात याद वो कोर्स जो है पेड़ कोर्स है तो इसकी पूरी जानकारी आपको हमारी वर्साप आइडी के उपर मिल जाएगी पढ़िए पहला नुमेरिकल पढ़िए और अपना सारा ध्यान magnetic flux electromagnetic induction के उपर ही concentrate करके रखिएगा आगे पीछे का जो कुछ भी है इस 20-30 मिनिट के लिए भूल जाएए जितना मैं अभी करवा रहा हूं उसके उपर अपनी पुल कंसेटरेशन रखिएगा पर देखे पहला कोशन है दा मैगनेटिक फ्लक्स थ्रेडिंग एक क्वाई चेंज फ्रॉम ट्वाइल इंटू 10 रेज तू पावर मैनस थ्री वेबर टू 6 इंटू 10 रेज तू पावर मैनस थ्री वेबर इन 0.01 सेकिंड कैल्कुलेट दा इंड्यूजड देखिए इंड्यूजड इंड्यूजड इंफ आपके लिए गया है मैगनेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है फाइवन देखिए फाइवन कितना दिया गया है फाइवन इसमें आएगा 12 इंटू 10 रेज तू पावर मैनस थ्री जो दूसरा दि जाहें इंड्यूजड इंड्यूजड इंफ क्या फार्मूला होता है इंड्यूजड इंफ माइनस देफाई ओबर डीटी जिसे हम लिख सकते है माइनस 52 माइनस 51 डिवाइड बाइड बाइड दी ठीक है बिल्कुल सीम्फल है करिये स्वाल 12 इंटू 10 रेज तू पावर मैन दो जीरो लगेंगी ऊपर चल जाएंगी एड होंगी तो माइनस वन आएगा विच इस उपकोल टू जीरो पॉइंट सिक्स वोल्ट यह हमारे पास इंडियोज डियमेफ आ गया जीरो पॉइंट सिक्स वोल्ट तो देखा आपने कितना इजी नुमेरिकल है बस आपको याद हो जो है होनी चाहिए यह हमारा पहला नुमेरिकल हो गया दूसरा नुमेरिकल पढ़िए अ वायर ओफ लेंथ जीरो पॉइंट वन एम मीटर मूज भीद स्पीड ऑप 10 मीटर पर सेकिंड पर प्रपेंडिकूलर टूब मैगनेटिक फिल्ट ऑफ इंडक्शन वन वैबर पर 10 मीटर पर सेकिंड और मैगनेटिक फिल्ट इंडक्शन यानि बी कितना दिये गए है वन वैबर पर मिटर स्केर इंडियूज डियमेफ निकाल है मैं आपको दो फार्मूले बताया थे एक फार्मूला बताया था जिसमें विलोस्ट आपको दी गई हो क्या होता है और वी क्या है विलोसेडी तो करिए सबस्टिचूट डारक्ट वैल्यू बी कितनी है वन है लैंथ कितनी है 0.1 मीटर और विलोस्टी कितनी है 10 विच इस उकल टू वन वोल्ट तो यह हमारे पास इंडियूज डियमेफ आ गया इस केस में तो आपने देखा कि कैसे जो है यह नुमेरिकल स्वाल हो रहे है बस में मकसद है जो की पॉइंट्स आपको करवाए वो आपको याद रहने चाहिए और नुमेरिकल में अपलाई करना आपको आना चाहिए आज की वीडियो में इतने ही दो ही numerical करवाऊंगा next वीडियो में जो है numerical ज्यादा रहने वाले हैं क्योंकि इस chapter पर जो है बहुत ज्यादा numerical बनते हैं और exam में पूछे भी जाते हैं तो next वीडियो पूरी वीडियो जो है numerical पर रहेगी तो नेक्स्ट वीडियो स्किप करना ना भूलिएगा आज की वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद, जैहिंद, जैभारत